दोस्तों, अब फेस्टिवल सीजन शुरू होने जा रहा है और Amazon की वेबसाइट के ऊपर ग्रेट इंडियन फेस्टिवल सेल की शुरुआत होने जा रही है। अगर आप भी debit card emi के माध्यम से Amazon की वेबसाइट से कोई प्रोडक्ट buy करने की सोच रहे हैं तो आज के इस वीडियो में आपको इस टॉपिक के ऊपर पूरी जानकारी दी जाएगी। कैसे आप debit card emi का यूज़ करेंगे Amazon की वेबसाइट के ऊपर। इस वीडियो में हम आपको लाइव एक प्रोडक्ट ऑर्डर करके दिखाएंगे कैसे आपको debit card emi का इस्तेमाल करना है और इस emi का अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको क्या-क्या हिडन चार्जेस लगेंगे और क्या आपको नो कॉस्ट emi की फैसिलिटी मिलने वाली है, कैसे आप इंटरेस्ट रेट से बचेंगे। तो आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दी जाने वाली है, बस आपको वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर वॉच करना है। अब मैं सबसे पहले इस वीडियो में cover करूंगा कि आपको सबसे पहले ये check करना है कि आपके debit card के ऊपर आपको ये फैसिलिटी मिलती है या नहीं मिलती है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले Amazon की एप्लीकेशन ओपन करनी है और यहाँ पर ऊपर देखिए सर्च बार में आपको क्या लिखना है, debit card emi eligibility. यहाँ पर जब आप ये सर्च करेंगे ना दोस्तों, तो आपके सामने यहाँ पर एक debit card emi की ऑप्शन नज़र आती है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों मैं एक बात आपको क्लियर करना चाहूँगा, अगर आप Amazon से रेगुलर शॉपिंग करते ही होंगे तो आपका debit card या credit card यहाँ पर एप्लीकेशन में सेव होगा उसका डिटेल, तो आपको आसानी से पता चल जाता है कि आपका debit card उसके लिए एलिजिबल है या नहीं है। अगर नहीं है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपके पास HDFC bank का debit card है तो आप एलिजिबल हैं, यहाँ से नो कॉस्ट emi के अंतर्गत debit card emi का यूज़ कर सकते हैं। मतलब आपको debit card emi के ऊपर नो कॉस्ट emi की फैसिलिटी मिलने वाली है। दोस्तों अगर आपके पास HDFC bank, ICICI bank, Kotak Mahindra bank, Axis bank और SBI का debit card है तो आप Amazon की वेबसाइट या एप्लीकेशन में एलिजिबल हैं, आप debit card emi का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात आती है कि अगर आप debit card emi का यूज़ करेंगे तो आपको क्या-क्या चार्जेस देखने को मिलेंगे। यहाँ पर सभी बैंकों का चार्जेस अलग-अलग है और सभी बैंकों का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी अलग-अलग है। मतलब आप बोल रहे होंगे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की यहाँ पर मैंने बात की। देखिए सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा debit card emi किन लोगों को मिलती है। अगर आप एक सेविंग अकाउंट अच्छे तरीके से मैनेज कर रहे हैं तो आपको जल्द ही बैंक के द्वारा आपको एलिजिबल घोषित कर दिया जाता है। मतलब आप एसएमएस के माध्यम से भी आप, अ, मतलब पता कर सकते हैं कि आपका debit card जो है एलिजिबल है ईएमआई के लिए, तो आपको वहां पर पता चल जाएगा। मैं स्क्रीन के ऊपर एसएमएस करने के लिए नंबर शो कर देता हूं कि आपको कैसे एसएमएस लिखना है और अपनी एलिजिबिलिटी कैसे check करनी है। दोस्तों एक ज़रूरी बात बताना चाहूँगा कुछ चार्जेस के बारे में। अगर आप debit card emi का इस्तेमाल करते हुए Amazon की वेबसाइट से कोई भी प्रोडक्ट buy करते हैं तो अगर आपके पास HDFC bank का कार्ड है तो आपका कम से कम शॉपिंग का अमाउंट तीन हज़ार रुपया होना चाहिए। इसके ऊपर आपको ऑलमोस्ट टू हंड्रेड रुपीज़ की फ़ीस चार्ज की जाती है एज ए प्रोसेसिंग फ़ीस। इसके अलावा कोई भी हिडन चार्जेस आपको नहीं लगाया जाता है। इसके अलावा आपको अपना ईएमआई का प्लान चूज़ करना होगा, इंटरेस्ट रेट उसी के हिसाब से वहाँ पर कैलकुलेट हो जाता है, पंद्रह सोलह परसेंट के आसपास ये आपको चार्ज करेंगे। दोस्तों एक और ज़रूरी बात मैं आपको बता देता हूँ, अगर आप HDFC bank के debit card का इस्तेमाल करेंगे शॉपिंग में तो यहाँ पर जो भी आपका इंटरेस्ट रेट बनेगा, अगर आप नो कॉस्ट ईएमआई के अंतर्गत प्रोडक्ट बाय करेंगे तो जो भी आपका इंटरेस्ट बनेगा वो एज ए डिस्काउंट आपका उस अमाउंट में से लेस हो जाएगा, तो ये बेनिफिट आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको, यहाँ पर जब भी आप कोई प्रोडक्ट बाय करेंगे जितने का भी अमाउंट बनेगा वो आपके अकाउंट से तुरंत डिडक्ट हो जाएगा और तीन से चार वर्किंग डेज़ के अंदर अंदर वो अमाउंट जो है आपके अकाउंट में वापस आ जाता है। और उसके बाद जो भी आपका ईएमआई का शेड्यूल होगा उसी हिसाब से आपकी ईएमआई ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से कटती रहेगी। अगर आपने इंटरेस्ट वाला प्लान चूज़ किया है तो इंटरेस्ट रेट के साथ आपकी ईएमआई ऑटोमेटिक एक निर्धारित समय के अनुसार आपके अकाउंट से कटती रहेगी। आप दोस्तों बात करते हैं रीपेमेंट आपको कब और कैसे करना है। देखिए दोस्तों, debit card ईएमआई के माध्यम से जब भी आप कोई प्रोडक्ट बाय करेंगे, एक से लेकर 19 तारीख तक आप किसी भी महीने में शॉपिंग करेंगे तो नेक्स्ट मंथ में 5 तारीख तक आपको रीपेमेंट करना है। अगर आप 19 तारीख के बाद 30 तारीख तक कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो नेक्स्ट के अगले महीने आपको जो है उसका भुगतान 5 तारीख को करना होगा। एग्जाम्पल से मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। अगर आपने अप्रैल महीने में 1 से लेकर 19 तारीख तक शॉपिंग की तो मई महीने की 5 तारीख को आपको उसका रीपेमेंट करना है। अगर अप्रैल 19 से लेकर आपने 30 अप्रैल तक कोई भी ट्रांजैक्शन की तो आपको उसका भुगतान 5 जून तक करना है। तो यहाँ पर जो है आपको थोड़ा समय अतिरिक्त मिल जाता है, 30 दिन का आपको समय यहाँ पर बेनिफिट मिल जाएगा। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आपको प्रोडक्ट बाय कैसे करना है। देखिए यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, आप थोड़ा पेज को आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर सारा कुछ बताया गया है। Discover product with no cost EMI. अगर आपको स्मार्टफोन buy करना है तो यहाँ पर पेज को स्क्रॉल करके नीचे आके आपको यहाँ पर मोबाइल वगैरह सेलेक्ट करके यहाँ पर मोबाइल फ़ोन देखने हैं। वही स्मार्टफोन आपके सामने ओपन होंगे जिनके ऊपर नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी अवेलेबल होगी। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपको लैपटॉप चाहिए तो आप लैपटॉप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम मोबाइल के ऊपर चलेंगे और यहाँ पर आपके सामने जो भी मोबाइल आएंगे इनके ऊपर आपको जो है नो कॉस्ट ईएमआई की फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी। अब देखिए यहाँ पर ओप्पो वाला हम ये फ़ोन जो है सेलेक्ट करेंगे और आपको एग्जांपल के तौर पर दिखा देते हैं। जो भी आपको प्रोडक्ट चूज़ करना है वो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। नीचे हम यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे थोड़ा सा, ऐड टू हम बाय now पे हम क्लिक करते हैं और आपको पूरा प्रोसेस दिखाते हैं कैसे आपको बाय करना है। यहाँ पर देखिए जो भी कार्ड आपके Amazon की एप्लीकेशन में लगे होंगे वो आपके सामने नज़र आ जाएंगे। अब यहाँ पर देख सकते हैं पहला हमें क्रेडिट कार्ड देखने को मिला है, हम इसमें भी जो है ईएमआई की ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड के ऊपर हमें तीन महीने का नो कॉस्ट ईएमआई का प्लान मिल रहा है, छः महीने का भी मिल रहा है। भाई वाह वाह। यहाँ पर देख सकते हैं आप, अगर आपके पास आईसीआईसीआई बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो आप छः महीने के लिए नो कॉस्ट ईएमआई का ऑप्शन यहाँ पर ले सकते हैं। पर हम कार्ड debit card का इस्तेमाल करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमारा नीचे डेबिट कार्ड एक रजिस्टर है, बस इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हम जो है अपना ईएमआई का प्लान चूज़ करेंगे। ईएमआई का प्लान चूज़ करने के लिए यहाँ पर हमें पे इन फुल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर देखिए अब असली खेल यहाँ पर स्टार्ट होता है। अगर आपके debit card के ऊपर नो कॉस्ट ईएमआई का आपको ऑफर मिला होगा तो यहाँ पर आपको तीन से छः महीने के प्लान बिल्कुल जीरो कॉस्ट के साथ आपको मिल जाएंगे, जैसा मैंने आपको क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन में दिखाया। तो यहाँ पर अगर आपको कोई भी एक प्लान लेना है तो आप यहाँ पर एक प्लान चूज़ करेंगे।
आपको तीन महीने के लिए सोलह परसेंट का इंटरेस्ट देना होगा, बीस हज़ार आठ सौ पचहत्तर की ई एम आई रहेगी और सोलह सौ चौंतीस रुपये इसका ब्याज रहेगा और sixty two thousand six twenty four आपको वापस करना है। तो दोस्तों मैं बताना चाहूँगा, अगर आप छः महीने का प्लान लेते हैं तो दस हज़ार इसकी जो है ई एम आई रहेगी। अगर आप नौ महीने का प्लान लेते हैं तो आपको बहत्तर सौ छत्तीस रुपये देने हैं। इसी तरीके से अगर आप एक साल का लेते हैं तो आपको दो हज़ार नौ सौ छियासी रुपये देने हैं। मतलब इनका इंटरेस्ट सेम ही रहेगा, सोलह परसेंट आपको चार्ज किया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर फर्स्ट टाइम आपको वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ भी चार्ज किए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको कोई एक प्लान अपना चूज़ करना है। चूज़ ई एम आई प्लान पे हम क्लिक करेंगे और नीचे जो है आपको कुछ नहीं करना है, बस सी बी बी नंबर डालना है। यहाँ पर जैसे ही आप सी बी बी नंबर डालेंगे तो यहाँ पर आपका ये ऑर्डर जो है प्लेस हो जाएगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक debit card ऐड नहीं किया है तो आपको क्या करना है, नीचे ई एम आई का ऑप्शन नज़र आता है। जब आप यहाँ पर देखेंगे तो सेलेक्ट ई एम आई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है debit card दिखाई दे जाएगा। अगर आपने ऐड नहीं किया है तो ऐड न्यू कार्ड पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कार्ड को ऐड करने का ऑप्शन आ जाता है। आप उस कार्ड को ऐड करेंगे और उसी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आगे आपके सामने नजर आएगी जो मैंने आपको अभी दिखा दी है। दोस्तों अब इस वीडियो के अंत में मैं आपको एक कार्ड रिकमेंड करना चाहूँगा। अगर आप ज़्यादातर ऑनलाइन ई एम आई के ऊपर प्रोडक्ट buy करते हैं, आपको नो कॉस्ट ई एम आई की ज़रूरत रहती है, तो आपको आज के समय के अनुसार bajaj emi card ज़रूर ले लेना चाहिए, क्योंकि उस कार्ड के ऊपर आपको फ़ायदे बहुत सारे मिलते हैं। दो लाख रुपए तक की आपको लिमिट मिलती है, आप उसका इस्तेमाल जब चाहे किसी भी वेबसाइट के ऊपर कर सकते हैं और आपको बिग बिलियन डेज सेल का वेट नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि bajaj emi card के ऑफर आपको बारह महीने सभी प्रकार की वेबसाइट्स के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको एक ऐसा कार्ड चाहिए जिसमें आपको बेनिफिट भर भर के मिले और आपको कोई भी इंटरेस्ट पे ना करना पड़े किसी भी प्रोडक्ट की परचेज़ के ऊपर, तो आपको bajaj emi card जरूर बनवा लेना चाहिए। अगर आपको ये कार्ड बनवाना है तो इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। दोस्तों अगर आपको कार्ड अप्लाई करने का वीडियो वॉच करना है तो आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को देखकर आप अपना कार्ड एक्टिवेट कर सकते हैं। पाँच मिनट के अंदर अंदर आपका कार्ड भी एक्टिवेट हो जाएगा और आपका ऑर्डर भी तुरंत पाँच मिनट के अंदर ही लग जाएगा। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। मैंने आपको debit card emi के बारे में सारी जानकारी दे दी है। होपफुली आज का ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। अगर अच्छा लगा है लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।